सबी दिल्ली वासियों को मेरा नमस्कार पिछले एक साल से जब से कोरोना शुरू हुआ है मैं समय समय पे आपके बीच में आके सबी तत्थियों को परिस्थितियों को इमानदारी के साथ आपके सामने रखता रहा हूँ आपसे चर्चा करता रहा हूँ एक चीज हम लोगों ने हमेशा गांठ बांद के रखे आपको कभी गलत अठ्थे नहीं दिये आपसे कभी जूट नहीं बोला जो था आपके सामने रख दिया अगर स्थिती अच्छी थी तो भी आपको बताया स्थिती खराब थी तो भी आपको हमने इमानदारी से बताया क्योंकि हम पहले दिन से समझ गए थे कि ये इतनी बड़ी आपदा है कि आपके साथ के बिना जनता के साथ के बिना अकेले इस आपदा से सरकार सामना नहीं कर सकते हैं जनता का सहयोग और जनता की सहभागिता इस पूरे संघर्ष में बेहत जरूरी है और जब तक जनता को सेच नहीं बताया जाएगा सारे तथ्थे जनता के सामने नहीं रखे जाएंगे तब तक जनता के भागिदारी सुनिश्चित करना असंबफ था इसलिए हमने हर चीज आपके सामने रखी मैं हमेशा कहता हूँ कि हमारी दिल्ली एक परिवार है दिल्ली के दो करोड लोग एक परिवार है और जब परिवार में कोई आपदा आती है तो सारे परिवार के लोग मिलके उसका सामना करते हैं अब भी हम सभी मिलके इसका सामना करेंगे पहले भी जीत हुई थी अब भी जीत होगी आज दिल्ली में क्या परिस्थिती है पिछले 24 गंटे में दिल्ली में लगबग 23,000 केस आये हैं उसके पिछले 24 गंटे में लगबग 25,000 केस आये थे तो पिशले तीन चार रोज दिन से रोज हम देख रहे हैं लगबग 25,000 के करीब केस आ रहे हैं पॉजिटिविटी बहुत ज़ादा बढ़ गई है संक्रमंदर बहुत ज़ादा बढ़ गई है दिल्ली के अन्दर अस्पतालों में उपलब्ध बेड़ की भारी कमी हो रही है डेली 25,000 अगर पेशेंट्स आएंगे तो कोई भी विवस्ता चर्मरा सकती है दिल्ली के अंदर बेड़ की भारी कमी हो रही है ICU बेड़ डिल्ली में लगबग खतम हो गए है आज सुबह मैं एप पे देख रहा था सौ से भी कम आईसी बेड तिल्ले में बचे हैं ओक्सीजन की भारी कमी हो रही है कल हमने सेंटरल गौर्वर्मेंट को भी लिखाया उनसे बाचीच चल रही है परसो रात को एक हादसा होते होते बचा एक प्राइवेट हास्पेटल ने हमें बताया कि परसो रात को तीन बजे के करीब उनके अस्पताल की ऑक्सीजन लगबख खतम हो गई वो बोले जी हम तो बहुत बुरी तरह से डर गए बहुत बड़ा हादसा हो सकता था इधर उधर हाथ पर मारके किसी तरह से उन्होंने कहीं से ऑक्सीजन का इंतिजाम किया दवाईयों की कमी हो रही है रेमडेसेविर दवाई की खासकर काफी कमी हो रही है ये सारे तथे मैंने आपको डराने के लिए नहीं बताए ये सारी परिस्थिती है और इन परिस्थितियों में हमें अब अगला कदम क्या उठाना है इस पे चर्चा करने के लिए मैंने आपको यह परिस्थिति बताई है तो दिली के अंदर करोना की परिस्थिति काफी गंभीर है अभी तक हमने दिली के अंदर हेल्थ सिस्टम को बड़े अच्छे तरीके से मैनेज किया दिली में चौथी वेव आई है पहली वेव पिछले साल जून में आई थी जिसमें साड़े चार हजार के करीब केस आई थे दूसरी वेव आई फिर सितंबर में फिर तीसरी वेव आई जिसमें साड़े आठ हजार के करीब केस आए थे दुनिया के कई शहर ऐसे हैं बड़े बड़े देशों के विक्सित देशों के शहर जहां छे हजार केस आई तो उनका पूरा हेल्थ सिस्टम चर्मरा आ गया कोलाप्स कर गया दिल्ली में साड़े आठ हजार केस आई पिछली बार तीसरी वेव में तब भी हमारा सिस्टम कोलाप्स नहीं किया उल्टे हमने और ज्यादा अपनी तैयारियां शुरू कर दी आज पच्छिस हजार केस आएं है अब दिल्ली का हेल्थ सिस्टम अपनी सीमा तक पहुंच गया है हमारा हेल्थ सिस्टम अब बहुत ज़्यादा पनाव में है मैं यह नहीं कहूंगा कि हमारा हेल्थ सिस्टम अभी कोलाप्स किया है लेकिन आज हमारा health system बहुत जादा पनाव में है किसी भी health system के अपनी सीमाई होती है अंगिनप patients तो कोई भी system नहीं ले सकता ना किसी भी system के अपनी सीमाई है पिछले 5 साल में आपकी सरकार ने दिल्ली में बड़े बहुत बड़े स्तर पे स्वास्त के खित्र में काम किया है खूब नए hospital खोले हैं महला क्लिनिक पॉली क्लिनिक बनाए है बहुत बड़े स्तर के उपर स्वास्त के खित्र में काम हुआ है यही कारण है कि अज 25,000 केस के उपर भी दिल्ली का system चल रहा है लेकिन अब इसके बाद अगर तुरंट कुछ कठोर कदम नहीं उठाए गए तो यह system कलाप्स कर सकता है और अगर health system कलाप्स कर गया तो मुझे डर है कहीं बहुत बड़ी तरासदी नहों जाए जैसे हम ने बताया कि कल एक hospital में oxygen बिल्कुल खतम हो गई थी और बहुत बड़ी तरासदी होते होते बची मैंने वीडियोज देखे हैं तस्वीरे देखे हैं आपने भी देखे होंगे social media पे दुनिया के कई शहर ऐसे हैं जहां corridor में patients पड़े हुए हैं सडकों के उपर लोग दम तोड़ रहे हैं अभी तक हमने दिल्ली को उस किसम की तरासदी से बचाया है वैसा नहीं होने लिया आज सुबह 11 बजे मेरी और LG साब की meeting होई और इन सारे पहलूँ के उपर सारी परिस्थिती के उपर काफे विस्तार से बात्चीत होई और उस बात्चीत के बाद हमें ये लगा कि दिल्ली का health system बड़ी मात्रा में और अधिक patients अब लेने में असमर्थ है अगर हमने अभी lockdown नहीं लगाया तो कहीं ऐसा नहों कि बड़ी तरासदी हो जाए हम किसी भी हालत में दिल्ली को उस परिस्थिती में नहीं ले जाना चाहते जहां corridor के अंदर patients पढ़े हैं सडकों पे लोग दम तोड़ रहे हैं आज सभी परिस्थितियों का जाय जा लेने के बाद आपकी सरकार को ये लगता है कि दिल्ली में कुछ दिन के लिए lockdown लगाना ज़रूरी है तो आज रात को 10 बजे से अगले सोमवार को सुबह 5 बजे तक 6 दिन के लिए दिल्ली में lockdown लगाया जा रहा है इस दौरान जाहिर है कि जो जो essential services हैं वो जारी रहेंगी खाने पीने की, medical विवस्थाओं की वो जारी रहेंगी ये शादियों का सीजन है लोगों के बड़े मुश्किल से रिष्टे बनते हैं हम उनके रिष्टे तोड़ना नहीं चाहते तो लोगों की शादियां संपन हो लेकिन केवल 50 लोगों के gathering के साथ संपन हो उसके लिए लग से पास दिये जाएंगे इसके बारे में अभी थोड़ी देर में कोई उपाय नहीं बचा था हमारे लिए ये निरने लेना असान नहीं था क्योंकि मैं समझ सकता हूं कि लोगों के दोरान किस तरह से लोगों के रोजगार खतम हो जाते हैं लोगों की कमाई खतम हो जाती है और खासकर सबसे गरीब तब के लिए तो ये बेहद मुश्किल होता है जो दिहारी करके रोज कमाते हैं उनके लिए तो बेहद मुश्किल हो जाता है पिछली बार जब देश में लोगडाउन लगा था हमने देखा कि किस तरह बड़ी संख्या में प्रवासी मजदूर अपने गाउं जाने लगे थे उनसे मैं खास तोर से हाथ जोड़ के अपील करना चाता हूँ ये छोटा सा लोगडाउन है छे दिन का दिली छोड़ के मच जाईएगा आपके आने जाने में इतना समय खराब हो जाएगा इतना पैसा खराब हो जाएगा इतनी उर्जा खराब होती है दिली में रहिए मुझे उम्मीद है कि ये छोटा लोगडाउन हो और छोटा ही रहेगा मुझे पूरी उम्मीद है कि शायद बढ़ाने की जरूरत ना पड़े आप दिली में रहिए यकीन मानिये हम पूरी मानदारी के साथ सब मिलके लड़ेंगे तो जल्दी इस मुच्सिबत से छुटकारा पाएंगे मैं आपको यकीन दिलाता हूँ सरकार आपका पूरा ख्याल रखेगी मैं हूना मुझे पर भुरूसा रखे मेरी दिल्ली के सभी नागरिकों से अपील है कि ये निरने हमने बहुत मुच्किल से लिया है आप सब लोग जानते हैं कि मैं लोगडाउन के सक्त खिलाफ रहा हूँ हमेशा से मैंने लोगडाउन का विरूद किया है मेरा ये मानना है कि लॉकडाउन से करोना खतम नहीं होता लॉकडाउन से करोना की स्पीड कम हो जाती है मेरा हमेशा ये मानना है कि अगर किसी भी शहर या राज्य की स्वास्थ विवस्था अपनी सीमा तक पहुँच जाए तो lockdown लगाना जरूरी हो जाता है ताकि patients का number कम हो जाए ताकि health system को और दुरुस्त किया जा सके ये जो 6 दिन का lockdown हम लगा रहे हैं ये जो 6 दिन हम ले रहे हैं आप से इन 6 दिनों के अंदर हम बहुत बड़े स्थर के उपर और दिल्ली में beds की वेवस्ता करेंगे केंदर से हम मदद मांग रहे हैं उनसे लगातार संपर्क में हैं केंदर सरकार हमारी मदद भी कर रही है उसके लिए हम केंदर सरकार के शुक्र गुजारें उनसे oxygen की विवस्ता करेंगे दवाईयों की विवस्ता करेंगे इस lockdown के समय को हम इन सब चीज़ों के लिए इस्तिमाल लिए और आपने मेरा पूरा साथ दिया मुझे पूरी उम्मीद है आज भी आप मेरा साथ देंगे हम मिलके इसका मुकाबला करेंगे और जरूर जीतेंगे देश विदेश के तमाम ख़परों से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें सच कहूँ और बेल आइकन प्रेस करके पाएं हर लेटेस्ट अपदेट सबसे पहले